दोस्तों, क्या आप 2021 में बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं और अभी तक आपने सिलेबस को अच्छे से नहीं पढ़ा है या तो आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो आज हम आपके लिए 100 डेज प्लान लेकर के आए। अगर आप इस 100 डेज प्लान को अच्छे से इंप्लीमेंट करोगे तो आप ईजिली 95% टू 99% तक मार्क्स ला सकते हैं, अगर आप इसको ऑनेस्टली इंप्लीमेंट करते हैं तो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में हम आपके लिए एक टर्म एंड कंडीशन बताएंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। सबसे फर्स्ट कंडीशन है कि आपको सिलेबस जो है वो अच्छे से याद होना चाहिए। अब आप बोलोगे मैं बैठ करके सिलेबस याद करूं, तो जी बिल्कुल आपको सिलेबस याद करना है। आपको इतना याद हो जाना चाहिए कि मैथ का चैप्टर सिक्स में कौन सा चैप्टर है, चैप्टर नाइन में कौन सा चैप्टर है, उसका नाम क्या है, या फिर किसी और सब्जेक्ट में एटलीस्ट आपका जो मेन सब्जेक्ट है मैथ्स, एसएसटी और साइंस, ये तीन जो मेन सब्जेक्ट है इसके आपको चैप्टर तक याद हो जाना चाहिए। ठीक है, इतने अच्छे से आप सिलेबस को क्या करें देखें। फर्स्ट। सेकंड, आपको क्या करना है कि इस बार जो है वो सिलेबस कट आउट भी हुआ है, तो सिलेबस जो कट आउट हुआ है वो किस चैप्टर, कौन सा जो चैप्टर है वो पूरा कट गया है या फिर कौन सा चैप्टर जो है उसमें कुछ टॉपिक कटा हुआ है, ये आपके माइंड में क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए कि ये ये चीज़ें इस बार कट आउट हुआ है। ठीक है, ताकि आपको सिलेबस को लेकर के कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। थर्ड नंबर, आपको क्या करना है कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस पेपर को देखना है। अब आप बोलोगे अभी तो मैंने कुछ पढ़ा ही नहीं है तो उसको देखने से क्या समझ में आएगा, तो आप क्या कीजिए उसको देखिए। आप भले ही कुछ नहीं पढ़े लेकिन आप उसको अगर पहले देख लेते हैं एटलीस्ट क्वेश्चंस तो देख सकते हैं ना, उसका स्ट्रक्चर तो देख सकते हैं किस टाइप का क्वेश्चन है। ठीक है, आपको अगर कुछ भी नहीं आता तब भी उसका क्या कीजिए, एक बार आप उसको देखिए क्वेश्चंस बैंक को previous year at least ten year का। अब वो कहाँ से मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है बहुत सारा बुक अवेलेबल है मार्केट में, आप वहां से जा करके उसको खरीद सकते हैं। अगर ये तीन चीजें आप कर लेते हैं उसके बाद आ जाना है आपको फोर्थ पॉइंट में। फोर्थ पॉइंट में क्या करना है, पैरेलल स्टडी करना है। ये पैरेलल स्टडी क्या होता है कि आपके पास जितने सब्जेक्ट हैं, मेन सब्जेक्ट कितना हो गया, मैथ्स, एसएसटी एंड साइंस, ये तीन मेन सब्जेक्ट है। और जो रिमेनिंग बच जाता है आपका, दो लैंग्वेज पोर्शन होगा और एक अदर और हो सकता है, कंप्यूटर हो सकता है आपका। ठीक है, तो उस तीनों को एक ही कैटेगरी में रखें, उसको एक सब्जेक्ट मान करके चले पूरे को, और इधर जो है उसको आप तीनों को एक एक मान के चले, तो टोटल ऐसे आपका कितना हो जा रहा है, चार कैटेगरी हो रहा है। अब आपको क्या करना है, पर डे आप जितना टाइम पढ़ते हैं, अगर आप 100 डेज में कंप्लीट करना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप at least per day eight hour पढ़िए, एटलीस्ट एट आवर। ठीक है, अब इसको क्या करना है, आपको टू टू आवर हर एक पार्ट्स के लिए डिवाइड कर देना है। टू आवर मैथ्स के लिए, टू आवर एसएसटी के लिए, टू आवर साइंस के लिए और टू आवर आप लैंग्वेज पोर्शंस के लिए, ठीक है। अब ये करने के बाद आपको क्या करना है, अब आप देखिए कि आपका मैथ्स है, सपोज हम मैथ्स का एग्जाम्पल लेते हैं, तो इसमें टोटल कितना चैप्टर है, फिफ्टीन चैप्टर टोटल है इसमें से, ठीक है। अब आप क्या कीजिए, यहाँ पे 75 डेज का प्लान बनाइए कि आपको मैथ्स को पर डे टू आवर पढ़ना है और 75 डेज में कंप्लीट करना है। अब देखिए कि आप एक चैप्टर को आपको कितने दिनों में कंप्लीट करना है, ठीक है। ऐसे तो अकॉर्डिंग टू टाइम आपको फाइव डेज में एक चैप्टर कंप्लीट करना चाहिए, ठीक है, ऐसा आपका टाइम फिट हो रहा है। और इसी तरह आप हर एक सब्जेक्ट को देख लें। अब टाइम अलॉटमेंट कर लेना है कि एक चैप्टर को कितने दिन में करना है, मैथ का कितना दिन में करना है, एसएसटी का कितना दिन में करना है, साइंस का कितना दिन में करना है, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट हम लोग देखते हैं कि सबसे फर्स्ट आपको क्या करना है, टू टू चैप्टर हर एक सब्जेक्ट का क्या करना है, कंप्लीट करना है, ठीक है। Two two chapter, two chapter math का, टू चैप्टर आपका एसएसटी का, टू चैप्टर आपका साइंस का। और उधर जो है आपका लैंग्वेज वाला उसको आप देख लें, अगर इधर टू टू हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है उसको आपको फोर करना है। और जैसे ही इतना आपका कंप्लीट हो जाता है तो आपने टू आवर जो स्टडी के लिए रखा था उसमें से हाफ आवर आप रिवीजन के लिए रख लीजिए और अब आप वन एंड हाफ आवर ही पढ़ने का शुरू कीजिए, ठीक है। वन एंड हाफ आवर पढ़िए और हाफ आवर जो है उसको रिवीजन में रख दीजिए। अब आपको वहां से रिवीजन भी पर डे स्टार्ट करते जाना। ये चीजें आपको तब तक करना है जब तक आपका 80% सिलेबस ना कंप्लीट हो जाए, तब तक यही टाइम टेबल को आपको क्या करना है, फॉलो करना है कि वन एंड हाफ आवर को न्यू चीजों को पढ़ना है और हाफ आवर जो आपने जिस चीजों को पढ़ा है उसको क्या करना है, रिवीजन करना है। और जैसे ही आपका 80% सिलेबस कवर हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना है कि अब जो टू आवर है उसमें वन आवर आपको क्या करना है, रिवीजन पर्पस के लिए रखना है और वन आवर आपको जो 20% सिलेबस बच गया है उसको पढ़ने के लिए रखना है। और फाइनली जब आपका 100% सिलेबस कवर हो जाता है with in 75 days to 80 days में, ठीक है। अब किसी के पास 20 डेज बचा होगा या किसी के पास 25 डेज बचा होगा। अब इसको क्या करना है, तो इसमें आपने फर्स्ट में क्या किए थे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर को केवल देखे थे। अब उसी क्वेश्चंस पेपर को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है यहाँ पे 20 डेज में, ठीक है। और बहुत सारी चीजों को आपको फिर से अब फुल रिवीजन करते जाना है, टू टू आवर आप क्या करते जाना है, आपको रिवीजन करते जाना है, ठीक है। अगर इस टाइम टेबल को आप ऑनेस्टली फॉलो करते हैं 100 डेज तो हम गारंटी लेते हैं कि आप इजीली यहां से 95 टू 99% मार्क्स ला सकते हैं। दोस्तों स्टार्टिंग में हम बोले थे कि टर्म एंड कंडीशन क्या है, टर्म एंड कंडीशन, तो ये फर्स्ट टर्म एंड कंडीशन है कि मैंने जो एट आवर बोले थे तो एट आवर जो है वो स्टूडेंट टू स्टूडेंट वेरी करेगा, ठीक है। अगर किसी स्टूडेंट के पास अच्छा नॉलेज है तो उस एट आवर को घटा करके सिक्स आवर में भी मैनेज कर सकता है, लेकिन कोई स्टूडेंट जो एकदम पूरा जीरो है तो हो सके उसको एट के जगह पे कुछ ज़्यादा ही बढ़ा करके पढ़ना पड़े, लेकिन उतना ही थोड़ा बहुत वेरी करेगा। मतलब अगर आप एट के राउंड पढ़ रहे हैं तो आप इजीली इन चीज़ों को कर सकते हैं। सेकेंड टर्म एंड कंडीशन ये था कि आप इस 100 डेज प्लान को स्टार्ट करने से पहले दो तीन दिन पहले ही जो आपको बताए थे हम कि सिलेबस देखना है या आपको फिर जो कट आउट सिलेबस हुआ उसको देखना है या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर देखना है, वो 100 डेज को छोड़ करके उसको दो तीन दिन पहले ही आप इस चीज़ को क्या करें, कर ले, उसके बाद आप 100 डेज प्लान को स्टार्ट करें। दोस्तों अब आप लोगों में से बहुत कोई इस चीज़ को नहीं फॉलो कर पाएंगे, तो हम आपको बता देते हैं कि आप क्या कीजिए ना, 100 डेज के लिए चैलेंज ले लीजिए कि हम इसको करेंगे, ठीक है। अगर आप 100 डेज के लिए सारा कुछ छोड़ देते हैं, मतलब छोड़ देने का मतलब है चीज़ों को यूज कम कर दें। जैसे आप टीवी देखते हैं, मोबाइल यूज करते हैं, उन चीज़ों को क्या करें, या आप बहुत ज़्यादा टाइम पास करते हैं इधर उधर, उन चीज़ों को आप क्या करें, वहाँ से टाइम को कट आउट कर दे थोड़ा थोड़ा, और उसको ना अभी आप क्या करें, इधर इम्प्लीमेंट कर दे, थोड़ा सा पढ़ने में ध्यान दे दें बस 100 डेज के लिए। अगर आप ये 100 डेज अच्छे से यूटिलाइज कर लेते हैं तो आपका रिजल्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। दोस्तों ये वीडियो आप यहाँ तक देख रहे हैं और अभी भी अगर आपका कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे। और हमेशा इसी तरह हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट मेरे आने वाला वीडियो आप देख सके सबसे पहले। Thank you for watching this video, take care and bye bye.